हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के समर वैकेशन के होमवर्क को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। बच्चों, आपका ये होमवर्क 19 May 2021 के लिए है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, look at the given pictures, दी गई पिक्चर्स को देखिए, and tell us how these helpers help us, और बताइए कि ये हेल्पर्स किस तरीके से हमारी मदद करते हैं। मेक और paste pictures of helpers in your notebook. Helpers की पिक्चर को अपनी नोटबुक में या तो आप पेस्ट करेंगे या फिर ड्रॉ करेंगे। फर्स्ट पिक्चर में है बच्चों मिल्कमैन। मिल्कमैन हमारी कैसे हेल्प करता है? The milkman brought milk to our house. Milkman हमें हमारे लिए घर पर दूध लेकर आता है। नेक्स्ट पिक्चर में है पोस्टमैन। पोस्टमैन हमारी कैसे मदद करता है? Postman brings our letters. Postman हमारे लेटर्स लाता है, पत्र लाता है और इस तरीके से हमारी मदद करता है। नेक्स्ट पिक्चर में है नर्स एंड डॉक्टर। तो बच्चों ये हमारी कैसे हेल्प करते हैं? Doctor treat us when we are sick. जब हम बीमार होते हैं तो ये हमारा ट्रीटमेंट करते हैं, हमारा इलाज करते हैं। नेक्स्ट पिक्चर में है टेलर, दर्जी। बच्चों ये हमारी कैसे हेल्प करता है? The tailor stitches our clothes. ये हमारे कपड़े सिलता है। नेक्स्ट पिक्चर में है gardener, Mali. The gardener takes care of the trees and plant. Gardener हमारे पेड़ पौधों की देखभाल करता है। अब है बच्चों to do something, eat chila idli. आज आप चीला या इडली खाएंगे। ड्रिंक में आज आप लेंगे वेजिटेबल या बूंदी का रायता। How do you help your mother and father in your home. आप अपने घर में अपने माता और पिता की कैसे मदद करते हैं? आंसर है helping mother in the kitchen. Kitchen में मदर की हेल्प करते हैं सामान को पकड़ाने में। Watering the tree and plants with father. Father के साथ पेड़ पौधों में पानी लगाने में। फिक्सिंग the clothes, कपड़ों की तह लगाने में। क्लीनिंग the house, घर को साफ करवाने में। क्लीनिंग the shelves etcetera, अलमारियों को साफ करवाने में। Next is the grains that you had soaked for a week. अनाज जो कि आपने एक सप्ताह के लिए भिगोया था। Write the changes that were made in your notebook. अब आपको उसमें हुए परिवर्तन को अपनी नोटबुक में लिखना है। You can also explain it by drawing, या फिर ड्राइंग के माध्यम से आपको इसे एक्सप्लेन करना है। आंसर है बच्चों, I tied the soaked grain in a wet cloth. मैंने एक गीले कपड़े में भीगे हुए अनाज को बांध दिया। And kept it wet from time to time, और इसे समय समय पर गीला भी किया। The grain got enough air and water. अनाज को पर्याप्त हवा और पानी मिला। Due to which they germinated and grew, जिसके कारण वे जर्मिनेट हुए, अंकुरित हुए और उग आए। तो आप यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हैं कि जो अनाज था वो किस तरीके से जर्मिनेट हुआ, उसमें अंकुरण कैसे हुआ और कैसे वह उगा। नेक्स्ट है play snakes and ladder game with your family. अपने फैमिली के साथ आप सांप सीढ़ी का खेल खेलेंगे। Students, if you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.